मित्रों आज हमारे पास में iPhone seven plus का clone है और हम देखते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है। जैसे हम पहले सबसे पहले फिंगरप्रिंट इसके चेक करते हैं तो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर जैसे पहली बार में काम कर गया, लेकिन जैसे हम एक बार फिर से इसको वापस चेक करने के लिए इसको बंद करते हैं और इसको फिर चेक करते हैं एक बार और देखते हैं कि ये काम करता है या नहीं। और थोड़ा सा समय लगाता है, लेकिन मित्रों मैंने इसको एक्सपीरियंस करा है कि अगर बाय the way दस में से इसको देखें तो सिर्फ पाँच बार इसका फिंगरप्रिंट काम करता है। तो चूंकि ये clone है, हमें ज़्यादा इससे उम्मीद भी नहीं करना चाहिए। तो अगर फिंगरप्रिंट इस तरीके से काम करता है तो ठीक है। और फिंगरप्रिंट का रिस्पॉन्स टाइम करीब तीन से चार सेकंड है। मित्रों ये iPhone वास्तव में android पर बना हुआ है जो कि four point four point four KitKat है। और अब हम देखते हैं कि इसमें थ्री डी टच किस तरीके से काम करता है। थ्री डी टच को भी इसमें बनाया है जिन लोगों ने भी इसे बनाया है android पर। और सबसे पहले देखते हैं हम कि ये थ्री डी टच जो कि म्यूज़िक पे म्यूज़िक पे इस तरीके से काम करता है कि आपको क्या पुराना गाना आपने कौन सा चलाया है, आगे आप क्या चलाना चाहते हैं, म्यूज़िक की एप्लीकेशन ओपन करना चाहते हैं वगैरह वगैरह। तो ये वास्तव में बड़ी कमाल की बात है कि बिल्कुल iPhone की तरह से इन्होंने थ्री डी टच को भी आ, इसमें इफ़ेक्ट दिया है। जैसा हम वीडियो पे करते हैं तो वीडियो में भी ये बोलता है कि आपने पुराने गाने चलाना चाहते हैं या क्या चलाना चाहते हैं। कैमरा को हम देखते हैं तो कैमरा में भी ये आ, हमें ऑप्शन देता है कि आप क्या करना चाहते हैं, कैमरा खोलना चाहते हैं या पिक्चर देखना चाहते हैं। जैसे हम कैमरा भी देखें तो कैमरा मित्रों बड़ा बिलो पार है और जो iPhone का कैमरा है उसके सामने कहीं नहीं ठहरता है। जिस तरीके से आप इस फोटो को देख रहे हैं तो आपके सामने जो ओरिजिनल सीन है वो भी है और ये फ़ोटो भी है, और जो कि डे लाइट में ली जा रही है आउटडोर। तो आउटडोर में डे लाइट में इस तरीके की फ़ोटो वास्तव में कोई अच्छा कैमरा। इसके बाद मित्रों जो iPhone का एक्टिविटी बार है उसको भी इसमें परफेक्टली कॉपी किया हुआ है। जिस तरीके से आप देखते हैं कि जो वेदर है ये वेदर भी बताया हुआ है, लेकिन इस वेदर में एक प्रॉब्लम है कि इसमें बाय डिफ़ॉल्ट कुछ चाइना की कोई किसी सिटी को चाइनीज़ में दिया हुआ है जिसे आप चेंज नहीं कर सकते। अगर बाय the way आप अपनी सिटी का वेदर चाहते हैं तो इसमें आपको ऐड करना पड़ेगा। बाय डिफ़ॉल्ट इसमें चाइना की सिटी है और जिसको हम चेंज नहीं कर सकते। और अगर बाय the way हम इसको इसी तरीके से देखें तो एक्टिविटी बार में जो स्टॉक आइटम्स आती है जो जो, जो कि iPhone में भी पाई जाती है वो भी इसमें दिखाई है, लेकिन ये सिर्फ शो के लिए है और इसको हम चेंज नहीं कर सकते और ये लाइव भी नहीं है, ये इसे सिर्फ शो के लिए बताया गया है। तो एक्टिविटी बार को एज it is copy किया है लेकिन एक्टिव नहीं है। इसके बाद मित्रों इसमें जो ईमेल है वो ईमेल को अगर बाय the way हम खोलते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट इस तरीके का कोई स्क्रीन आता है जिसमें हम मेल अपना सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने अपना मेल इसमें कॉन्फ़िगर किया हुआ है। अगर हम वास्तव में मेल देखना चाहते हैं तो हमें इस तरीके से इसको पुल डाउन करना पड़ेगा, नोटिफिकेशन पे जाना पड़ेगा और यहाँ से हम जो मेल आए हुए हैं इनको खोल के और अपने मेल में जा सकते हैं। अगला है मित्रों ऐप स्टोर। तो ऐप स्टोर में चूँकि इसमें गूगल प्ले सर्विस है नहीं तो ये एक fake ऐप स्टोर है जिसे डेवलपर ने अपने हिसाब से बनाया हुआ है। और चूँकि इसमें गूगल प्ले सर्विस नहीं है तो इसलिए आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप या बहुत सारी गूगल प्ले स्टोर की जो एप्लीकेशन है वो नहीं चला सकते हैं और आपको इतनी ही एप्लीकेशन जो दी हुई है उनके साथ रहना पड़ेगा। अगर आप वो सब चाहते हैं तो गूगल प्ले सर्विसेज आपको इसमें इंस्टॉल करनी पड़ेगी। जैसे आप क्रोम भी इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं तो सफारी टाइप की जो ब्राउज़र दिया हुआ है इस ब्राउज़र से ही आपको ब्राउजिंग करना पड़ेगी, जिसमें बहुत सारी साइट सपोर्ट नहीं करती है और ये उतना सिक्योर्ड भी नहीं है, तो इसलिए आप सिक्योर ट्रांजेक्शन इसके साथ में नहीं कर सकते।
Let us test Siri in this phone. So I just press this uh, home button and uh, we will see that whether Siri comes or not.
इसमें सीरी भी दिया हुआ है जो कि वास्तव में iPhone में एक assistant type का Software है और इसमें जो सीरी है उसमें बिल्कुल सीरी ओरिजिनल जो है उसकी कॉपी किया हुआ है, लेकिन उस तरीके से फंक्शन नहीं करता है।
So here it comes. Uh, here it comes like this. Hey Siri, hey Siri, hey Siri, hey Siri.
इसमें मैंने बहुत बार कोशिश करी कि ये कुछ करे, लेकिन जैसा चाहिए उस तरीके से function नहीं करता है, सिर्फ शो के लिए।
So this Siri is not working, only for show it has been given. Apple Watch is also given in this, and uh, if we uh, press Apple Watch, then it starts like this.
इसमें एप्पल watch भी दिया हुआ है जो कि Apple watch के साथ iPhone original में configure करने का system है।
Since I'm not having Apple Watch, therefore I have not tried for this, uh, but I believe that it will not work.
चूँकि मेरे पास एप्पल वॉच नहीं है तो इसलिए मैंने इसे टेस्ट नहीं किया है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये भी वर्क नहीं करता होगा। अब हम देखते हैं कि iPhone में जो हेल्थ वाला है वो भी इसमें दिया हुआ है, आ, लेकिन इसमें कुछ डेटा भरना है और सिर्फ ये भी शो के लिए है, इसमें भी कोई वर्क नहीं होता है। फेस टाइम का आइकॉन तो इसमें है, लेकिन इसे मैंने बहुत बार ट्राई करा कि ये वर्क करे, लेकिन चूंकि फेस टाइम वास्तव में एप्पल के स्पेक्ट्रम एप्पल के नेटवर्क पर चलता है तो इसलिए फेस टाइम इस वर्क नहीं करता है। फेस टाइम को अगर बाय the way हम खोलते हैं तो सिर्फ एक कैमरा ओपन कर देता है। और इसके अलावा मैप्स जो है मित्रों, वो मैप्स इसका चूँकि इसमें जायरोस्कोप सेंसर जो दिया हुआ या नहीं दिया हुआ उसके कारण मैप भी वर्क नहीं करता है। ये मैप का आइकॉन ज़रूर बनाया है, लेकिन चूँकि गूगल मैप इसमें नहीं है तो गूगल मैप नहीं होने के कारण ये वाले मैप का भी एक्सपीरियंस कुछ ठीक नहीं रहता और ये बाय डिफ़ॉल्ट कुछ अमेरिका की चाइना के लोकेशन को दिखाता है, जो कि इसमें जब इंस्टॉल करा था उस समय जहाँ फ़ोन रहा होगा वो डाली थी। तो मित्रों ये था iPhone का एक थोड़ा सा रिव्यू clone का। देखने के लिए धन्यवाद। ये फ़ोन मेरे हिसाब से आप नहीं खरीदे तो ज़्यादा ठीक है और मेरा चैनल कृपया सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।